गुंटोर में हर तरह की मिर्ज की खेती होती है लेकिन इन में 334, 341, तेजा, 273 और सन्नम किस्म की मिर्चियों का जायका लोगों की जुबान को कुछ ज्यादा ही लुभाता है ये अलग बात है कि पिछले एक साल इन तमाम किस्मों की मिर्चियों में तेजा की मांग कुछ ज्यादा ही बढ़ गई है मिर्च कारोबार के जानकारों के मुताविक विदेशों से ज्यादा मांग और कुमोरिटी एक्सचेंज NCDEX के 334 की जगर तेजा को डिलिवरी काटेगरी में शामिल करने की वज़ा से इस किस्म की मिर्च की मांग में जबर्दस्त उचाल आया है तेजा का एक्सपोर्ट भी ज़्यादा है और फीचर मार्केटिंग है तो उसमें भी तेजा डाला हुगा है इस साल फरवरी में 7 से 8 हजार रुपे प्रतिक्विंटल चल रही मर्च का भाव अभी 12 हजार रुपे प्रतिक्विंटल तक पहुँच गया है अगले सिजन में इस तेजी का फाइदा उठाने के लिए किसानों ने जहां एक और मिर्च की खेती का रखबा पढ़ा दिया है वहीं 334 और 341 जैसी किस्मों को छोड़ कर ज्यादा से ज्यादा तेजा किस्म की मिर्च की खेती की जाने लगी है मिर्ची येशे रहितने येवर के तेजी अट्टी पोर येशे दे अधि तेजा मंची रेट वातने का बट्टी तेजा अध्वन पायत्तना जात्तनों ग्रामोलों लाश्टेरू 51 अखरालू मिर्ची येशे रहू अईते रेटू भागाय रावटं वालना इसमत्सरों दाधापका रिंडिवेल अखरालू मिर्ची येशे रहू अईते वातावानों अनुकोलंगा ल्यागपवटं वालना वर्षाबावं वालना मरी रहितूल चाला आंदोन लेगा वंडारू मरी पंटपैरू वर्षों सरिग्ग पट्टल लेदू मरी इसमत्सरों रहितुलू तेजा मिर्ची खेती करने से किसानों को दो तरह का फाइदा हो रहा है एक तरफ तो उन्हें बेहतर भाव मिलने में आसानी हो रही है वहीं दूसरी और खरिदार खुद चल कर उनके खेतों तक आ रहे है इससे मंडी तक फसल ले जाने का उनका खर्च भी बचता है जिससे उनके मुनाफे में बढ़ोतरी हो रही है गुंटूर में मुख्य तौर पर दो ही फसले होती है कपास और मिल्च लेकिन इस साल मिर्च की कीवतों में जिस तरह उचाल आया है उसके कारण कई किसानों ने कपास की जगर केवल मिर्च की ही खेती की है जैसे गुंटूर जिले के अनंत वरम गाउं में कलवा पल्ली राम रिड़ी ने पिछले बार अपनी 20 एकड जमीन में से 5 एकड पर कपास लगाया था लेकिन इस साल उन्होंने पूरे 20 एकड पर केवल मिर्च की ही खेती की है और इस तेजा क्रांति का फाइदा उठाकर आर्थिक तोर पर मजबूत कुछ किसानों ने उद्यमिता के नए अध्याय की भी शुरुवात कर दी है अन्ना पुरेड़ी अन्जीरेड़ी ऐसे ही एक किसान है जिरोंने किसानों में तेजा किस्म की मिर्च की भारी मांग के मद्दे नजर इसमें कारोबार का आउसर तलाश लिया है अन्जीरेड़ी अपने ग्रीन हाउस में यहां तेजा के पौधे तयार करते हैं जिन्हें वे किसानों को 50 पैसे की दर से बेच ले हैं और इसमें करेब 20 फीसदी का मुनाफा कमाते हैं निर्याद के लिए एक एहम केंद्र होने के कारण गुंटोर में केवल मिर्च की खेती ही नहीं होती बल्कि दुनिया के कई देशों में निर्याद भी होता है इसलिए यहां इन में वैल्यू एडिशन का भी एक छोटा मोटा उद्योग विक्सित हो चुका है जिसमें बड़ी संख्या में लोगों को रोजगार मिल रहा है मंडी से टकों में भर कर मिर्च इन सेंटरों तक लाए जाते हैं जहां हजारों महलाएं और कुछ पुरुष भी मिलकर इनकी डंडियां अलग करते हैं इसके बाद ओर्डर के लिहाद से मिर्च को पाउडर बनाने के लिए फैक्टरी में भेज दिया जाता है और बाकी खड़ी मिर्च सीधे विदेश भेज दी जाती है एक्सचेंज पर बढ़ती डिलिवरी और कारोबारियों की तरफ से ब्याज बदला का फाइदा उठाने के लिए खरीद में तेजी के कारण किसान भी अब कोल्ड स्टोरेज की सुधाओं का ज्यादा से ज्यादा लाफ उठाते हुए अपना मुनाफ़ा बढ़ाने की रणनीती बनाने लगा है इससे जहां एक और उसे वायदा भाव में आई तेजी का फायदा मिलता है वहीं वह आफ सीजन में कोल्ड स्टोरेज का माल बेच कर बढ़ी कीमतों का भी लाफ उठाने लगा है खायदा बढ़ा है तो किशाणों को भी इसका फाइदा अच्छा मिलता है इसका कारण यह है कि जितना भी ज़्यादा भाव वाइदे में रहेगा हम किसानों को उसके इसाब से हमारा बेनीफिर्ट देख के हम किसानों को भी भाव ज़्यादा देने के लिए राजी है फिल्हाल मिर्च की फसल बाजार में आने में करीब तीन महीने का वक्त बचा है हालांकि किसानों का मानना है कि इस साल खराब बारिश के कारण उत्पादन के नतीजे बहुत अच्छे नहीं रह सकते हैं इसके बावजूर मिर्च के इस मक्का में किसानों का बहुत कुछ केवल इसी बात पर निर्भर करता है क्योंकि फसल का बाजार भाव कैसा रहेगा तेजा मिर्च की खेती में किसान को हर एकड़ पर करीब 40,000 रुपए की बचत हो जाती है कपास के मुकाबले देखें तो हर एकड़ पर करीब 20,000 रुपए की बचत ज्यादा है उसी तरह दूसरी किस्म की मिर्चियों के मुकाबले भी तेजा की खेती में बचत ज्यादा हो रही है तो स्वाभाविक है कि किसानों का रुजान भी तेजा मिर्च की खेती की ओर बढ़ रहा है अच्छी बात यह है कि घरेलू मोर्चे पर एक और जहां तेजा की मांग को वाइदा बाजार से सहरा मिल रहा है वहीं विदेशी बाजारों में भी इसकी मांग की मजबूती बदस्तूर जारी है मंडी.com के लिए गुंटूर से अनिलवत्स के साथ भुवन भास कर कर के लाज आए गो कर भास अजय हो अच्छा नचाप उसो कर दो कर दो